Hello everyone, my name is Vansh Batra and I welcome you all to my YouTube channel. So आज की इस वीडियो में हम Transfer of Property Act की वीडियो सीरीज कंटिन्यू करते हुए बात करेंगे section 36 एंड 37 ऑफ tpa के बारे में, जो कि डील करते हैं Apportionment के प्रोविजन से। सो फर्स्ट ऑफ ऑल जो ये वर्ड है Apportionment, इस वर्ड का मतलब क्या है? देखिए, ये जो वर्ड Apportionment है इसको हम रिलेट कर सकते हैं पोर्शन टर्म से। पोर्शन मतलब कि हिस्सा, किसी भी चीज़ में हिस्सा होना। Apportionment literally means distribution in accordance with proportion. Apportionment का मतलब होता है कि बंटवारा करना, डिस्ट्रीब्यूशन करना प्रोपोर्शन के अकॉर्डिंग, जिसका जितना हिस्सा है किसी भी चीज़ में उसके अकॉर्डिंग ही उस चीज़ का बंटवारा कर देना, उस चीज़ का डिस्ट्रीब्यूशन कर देना, वो होता है Apportionment. सिंपली इसको हम याद कर सकते हैं पोर्शन टर्म से। सो सेक्शन 36 एंड 37 ये Apportionment के ही प्रोविजन से डील करते हैं। सो फर्स्ट आते हैं हम सेक्शन 36 पर। सेक्शन 36 की डायरेक्ट लैंग्वेज पर ना जाते हुए इससे रिलेटेड एक इलस्ट्रेशन डिस्कस करते हैं। इसका जो इलस्ट्रेशन अगर हम डिस्कस करेंगे फिर डायरेक्ट लैंग्वेज पर आएंगे सेक्शन 36 की, तो वो काफ़ी ईजी समझ आएगा। तो पहले इलस्ट्रेशन पर आते हैं। देखिए, A has a house that he has given on rent to X. A के पास एक घर है जो कि उसने एक्स को रेंट पर दिया है, एक्स को किराए पर दिया है। उस एग्रीमेंट के अकॉर्डिंग जो एक्स है, एक्स जो यहाँ पर टीनेंट हो गया, किराएदार हो गया, जो एक्स है उसको हर मंथ की लास्ट डे को, हर महीने की आखिरी तारीख को तीस हज़ार रुपये ए को देने होते हैं। मतलब जो मंथली रेंट हो गया, हर महीने का किराया हो गया, वो तीस हज़ार रुपये हो गया। तो यहाँ पर क्या होता है, ए इस घर को बेच देता है। किसको बेच देता है? बी को बेच देता है। कब बेचता है वो? ग्यारह तारीख को, जनवरी का महीना है एंड जनवरी के महीने की ग्यारह तारीख को वो जो ए है उस घर को बी को बेच देता है। तो यहाँ पर क्या है, ए ने उस घर को एक्स को रेंट पे दे रखा था। जब ये जैन का महीना पूरा होगा, जनवरी का महीना पूरा होगा, लास्ट में एक्स को तीस हज़ार रुपये देने होते हैं। So on the thirtieth day when the tenant pays the rent, A would be entitled to rent of first 10 days and transferee would take the rent for rest of the 20 days. तो यहाँ पर जो ये रेंट है उसके बारे में बात हो रही है, उसके बंटवारे, उसके डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बात हो रही है कि पहले के दस दिन का जो किराया है वो ए रखेगा एंड बाद के जो बीस दिन का किराया है, जो रेंट है, वो बी रखेगा यहाँ पर, क्योंकि पहले के दस दिन जो ए था वो ऑनर था, तो ए को यहाँ पर पहले के दस दिन के अकॉर्डिंग दस हज़ार रुपये मिल जाएंगे एंड बी को अगले बीस दिन के अकॉर्डिंग बीस हज़ार रुपये यहाँ पर मिल जाएंगे। क्यों मिलेंगे बी को पैसे? क्योंकि ग्यारहवें दिन से लेकर इलेवेंथ से लेकर आगे थर्टीएथ तक जो बी है वो ऑनर बन चुका था, बीस दिन बी ऑनर था, शुरू के दस दिन ए ऑनर था। तो अकॉर्डिंगली जो रेंट का डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो इस तरीके से होगा एंड यही प्रोविजन सेक्शन 36 में दिए गए हैं। आते हैं इसकी डायरेक्ट लैंग्वेज पर। So section 36, apportionment of periodical payments on determination of interest of person entitled. इसकी, इसकी हेडिंग कह रही है कि पीरियोडिकल पेमेंट्स का पोर्शन क्या होगा जब ये डिटरमाइन हो जाए कि कौन इंटरेस्ट के लिए एंटाइटल्ड है। So in the absence of a contract और लोकल यूजेस टू the contrary, जहाँ कॉन्ट्रैक्ट नहीं है या लोकल यूजेस इस रूल से कॉन्ट्ररी है, इस रूल से अपोजिट है, मतलब कि जब कॉन्ट्रैक्ट ही हो गया कि कौन कितनी पेमेंट रखेगा, कि कोई इंटरेस्ट या फिर प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र हो रही है, कौन कितना हिस्सा रखेगा, अगर कॉन्ट्रैक्ट हो ही गया तो ये प्रोविज़न की ज़रूरत नहीं पड़ती। पर अगर कॉन्ट्रैक्ट नहीं है या फिर लोकल यूजेस इस इन रूल से अपोजिट है, तो सभी rents, annuities, pension, dividends and other periodical payment in the nature of income, ये जो सब होंगे जिनका नेचर क्या है, इनकम नेचर के जो हैं, ये upon the transfer of interest of the person entitled to receive such payment, जैसे ही ट्रांसफ़र हो रहा है उस पर्सन के इंटरेस्ट का जो इंटाइटल्ड है उस पेमेंट रिसीव करने में, मतलब ये क्या कह रहा है, एक पर्सन है उसका एक इंटरेस्ट है, मान लेते कोई प्रॉपर्टी है वहाँ से वो पेमेंट्स लेता है, अब उसका ये इंटरेस्ट ट्रांसफ़र हो रहा है, जैसे कि इलस्ट्रेशन में ए ने बी को ट्रांसफ़र करा था इंटरेस्ट, तो वहाँ पर क्या होगा, be deemed as between the transfer and transferee, वो जो पेमेंट है ट्रांसफर एंड ट्रांसफरी को हो जाएंगी to accrue from day to day, day to day basis पर होंगी, एंड उनका जो अपोर्शन है वो पोर्शन कैसे होगा, जैसे कि वो ट्रांसफ़र हुई है, but to be payable on the days appointed for the payment thereof, जिस डेट को पेमेंट के लिए बोला गया था, जो डे अपॉइंट किया गया था, जैसे कि पिछले इलस्ट्रेशन में 38 जो महीने की लास्ट तारीख थी वो अपॉइंट किया गया था डे, तो उसी डे को पेमेंट होगी। सो यही बात जो पीछे इलस्ट्रेशन डिस्कस करा उसमें बोली गई थी कि एक पर्सन है वो रिसीव करता है पेमेंट, आगे वो ट्रांसफ़र कर देता है, तो वहाँ पर उसमें ट्रांसफ़रर एंड ट्रांसफरी का पोर्शन हो जाएगा and day to day basis पर अक्रू होगा वो। जैसे कि पहले 10 दिन जो था ए ओनर था उसको जाएगी, फिर अगले 20 दिन बी ओनर था तो उसको वो जो पेमेंट्स है वो जाएंगी। सो इस प्रेजेंट सेक्शन में जो बात की गई है apportionment बाय टाइम की की गई है। ये रूल्स बताता है कि किस तरीके से पीरियोडिकल पेमेंट्स का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, बंटवारा होगा। पीरियोडिकल पेमेंट जैसे कि रेंट हो गया, पीरियोडिकल पेमेंट है, इनका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा अगर ट्रांसफर एंड ट्रांसफरी के बीच में अगर वहाँ पर ट्रांसफ़र हुआ है तो। सो सेक्शन 36 हुआ, अब आते हैं सेक्शन 37 पर। देखिए सेक्शन 37 एंड 36 में एक डिफरेंस है। सेक्शन 36 में एक ही ओनर के बारे में बात की गई थी। सेक्शन 37 में जो ट्रांसफ़र हो रहा है वो सेवरल पर्सनस को हो रहा है, सेवरल ओनर्स है वहाँ पर। तो इस सेक्शन 37 में बोल रखा है कि कई लोगों को ट्रांसफ़र कर दी जो प्रॉपर्टी, सेवरल ओनर्स हो गए, तो जिस तरीके से वो प्रॉपर्टी खरीदेंगे ना, जितना उनका पोर्शन होगा उसी अकॉर्डिंग उनको पेमेंट्स मिलेंगी या फिर उसी अकॉर्डिंग उनको बेनिफिट्स मिलेंगे। बिल्कुल ईजी सेक्शन है ये। सेक्शन 37 के डायरेक्ट लैंग्वेज पर ना जाते हुए पहले इलस्ट्रेशन डिस्कस कर लेते हैं इससे रिलेटेड। सो ए के पास एक हाउस है एंड वो जो अपना हाउस है वो ई को लीज कर देता है। A lease his house to E and उसका एनुअल रेंट, सालाना उसका रेंट कितना होता है, 1 लाख रुपए। ई को एक साल में 1 लाख रुपए देने होते हैं उस घर के एज ए रेंट, एंड साथ में एक शीप, एक भेड़ भी देनी होती है ए को। यूं करके ए लीज कर देता है अपना हाउस ई को।
अब बाद में afterward A sells his house to B, C and D. A अपना घर बी, सी और डी को बेच देता है। यहाँ पर क्या होता है, तीनों मिलकर घर लेते हैं, तीनों किस प्रोपोर्शन में घर लेते हैं, किस पोर्शन में घर लेते हैं। बी यहाँ पर 50% पेमेंट करता है, जो भी उस घर के लिए पेमेंट होती है उसमें से हाफ हिस्सा वहाँ पर बी का हो जाता है। एंड सी और डी जो है वो पच्चीस पच्चीस percent, twenty five twenty five percent वहाँ पे पैसे देते हैं, एंड ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव percent उनका शेयर हो जाता है। अब बी, सी और डी को ट्रांसफ़र हो गई ये प्रॉपर्टी, तो जिस पोर्शन में इन्होंने पेमेंट करी है, जितने पोर्शन के ये ऑनर है, जितने पोर्शन की इनकी हिस्सेदारी है, उसी अकॉर्डिंग इनको रेंट की पेमेंट मिलेगी। तो E having notice of this, E के पास यहाँ पर नोटिस होना चाहिए कि बी, सी और डी को ये प्रॉपर्टी जा चुकी है, ट्रांसफ़र हो हो चुकी है। तो यहाँ पर 1 लाख रुपए टोटल रेंट था, तो यहाँ पर बी को वो 50,000 रुपीज़ देगा, सी को 25,000 रुपीज़ देगा एनुअली, एंड डी को भी 25,000 रुपीज़ देगा एनुअली। Because 1 lakh को जब हम 50% करेंगे 50,000, एंड सी और डी का हिस्सा था 25-25%, तो 25-25,000 उनको मिल जाएंगे। एंड ई यहाँ पर एक शीप भी दिया करता था ए को, एक भेड़ भी देता था हर साल, तो उसको कैसे देगा ये जो ई है, इन तीनों को कैसे बंटवारा करेगा अब? तो यहाँ पर बी, सी और डी जैसी डायरेक्शन देंगे कि जिसको शीप देनी है किसको नहीं देनी, जो बी, सी और डी जॉइंटली मिलकर डिसाइड करेंगे एंड वो ई को बोलेंगे, उसी अकॉर्डिंग ई यहाँ पर आगे करेगा। तो ये इलस्ट्रेशन समझ आया हमको। यही बात सेक्शन 37 में दी गई है, इसकी डायरेक्ट लैंग्वेज पर आते हैं। इसकी हेडिंग है apportionment of benefit of obligation on severance, मतलब कि ऑब्लिगेशन एक ड्यूटी होने पर, एक ड्यूटी होने पर बेनिफिट का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करेगा कोई, जब बेनिफिट का सेवरेंस हो गया, मतलब बेनिफिट का डिवीजन हो गया है। किसी की ड्यूटी बनती है वहाँ पर पेमेंट करने की, बेनिफिट देने की, एंड वो बेनिफिट ही डिवाइड हो गया, वो कैसे पेमेंट करेगा वो सेक्शन 37 में बताया हुआ है। So when in consequence of a transfer property is divided and held in several shares, एक जगह पर जहाँ पर ट्रांसफ़र होता है प्रॉपर्टी का एंड प्रॉपर्टी सेवरल शेयर्स में डिवाइड हो जाती है। पिछला इलस्ट्रेशन जब हमने डिस्कस करा उसको दिमाग में रखिए आप, दोनों को रिलेट करके हमको पढ़ना है। जहाँ प्रॉपर्टी सेवरल शेयर्स में डिवाइड हो जाती है, जैसे कि ए ने बी, सी और डी को ट्रांसफ़र कर दी प्रॉपर्टी, वो सेवरल शेयर्स में डिवाइड हो गई थी। And thereupon the benefit relating to property as a whole passes from one to several owners of the property. And उस प्रॉपर्टी पर एक ऑब्लिगेशन होता है, ऑब्लिगेशन मतलब कि एक ड्यूटी होती है, वो ऑब्लिगेशन से रिलेटेड बेनिफिट कई लोगों को पास हो जाता है, जो सेवरल ओनर्स होते हैं उनको पास हो जाता है। जैसे कि ई का वहाँ पर 1 लाख रुपीस देने का ड्यूटी थी, ऑब्लिगेशन था, वो कई लोगों को आगे वो बेनिफिट ट्रांसफ़र हो गया, बी, सी और डी को वो पास हो गया। The corresponding duty shall, corresponding मतलब कि जो सिमिलर, जो ये ड्यूटी है, अगर इस चीज़ से रिलेटेड वहाँ पर कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, be performed in favour of each of such owner in proportion to value of his share. तो वहाँ पर जो सेवरल ओनर्स होंगे, जैसा उनका शेयर होगा वैसे ही उस प्रोपोर्शन में उनको बेनिफिट मिल जाएगा।
Provided that the duty can be severed and that the severance does not substantially increase the burden of obligation. ये लाइन कह रही है कि वो जो ड्यूटी है, मतलब पिछले इलस्ट्रेशन में ई की ड्यूटी थी कि वो 1 लाख रुपीस दे, वो सवर हो सकती है, मतलब कि डिवाइड हो सकती है, पर वो जो सेवरेंस है, वो डिवीजन है, वो ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो जो ऑब्लिगेशन है, वो जो ड्यूटी है, उसका बर्डन बढ़ा, बढ़ा दे, मतलब 1 लाख से वो 2 लाख रुपए कर दे उसका रेंट, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ तक देखा। आगे लिख रखा है but if the duty can not be severed, पर वो जो ड्यूटी ऐसी है जो कि सवर, जो कि डिवाइड नहीं हो सकती, जैसे कि लास्ट इलस्ट्रेशन में वो जो शीप थी वो भेड़ थी, ऐसी ड्यूटी थी कि वो डिवाइड ही नहीं हो सकती। अब किसको दें, बी सी और डी में से किसको दें? तो duty shall be perform for the benefit of such one of several owners as they shall jointly designate for the purpose. वो जॉइंटली जो ऑनर्स है वो डिसाइड करेंगे एंड वो जो ड्यूटी है उसी के लिए परफॉर्म की जाएगी वो ड्यूटी जो आपस में वो डिसाइड करके बताएंगे। आगे प्रोवाइडेड में लिख रखा है कि जिस पर्सन पे ऑब्लिगेशन का बर्डन है, उस ड्यूटी का बर्डन है, मतलब कि पिछले इलस्ट्रेशन में ई पे बर्डन था, तो वहाँ पर वो आंसरेबल नहीं होगा अगर वो फेल कर जाता है, जैसे इस सेक्शन में जैसे बता रखा है मैनर, उस तरीके से वो ड्यूटी परफॉर्म करने में फेल कर जाता है तो वो आंसरेबल नहीं होगा unless and until he has had reasonable notice of the severance. जब तक उसके पास सेवरेंस मतलब कि डिवीजन, मतलब वो प्रॉपर्टी अब डिवाइड हो, हो चुकी है सेवरल ऑनर्स को, इस चीज़ का उसको नोटिस मिलना चाहिए, तभी तो वो अपनी ड्यूटी पूरी करेगा। इस चीज़ का उसको नोटिस मिलना चाहिए एंड अगर नोटिस नहीं मिलता तो वो आंसरेबल नहीं होगा कि उसने ये ड्यूटी परफॉर्म क्यों नहीं करी, जैसे कि सेक्शन 37 में बता रखी है। पहले एक ऑनर था, अब सेवरल ऑनर्स हो चुके हैं, इस बात का उसको नोटिस मिलना चाहिए। आगे nothing in this section applies to lease for agricultural purpose unless and until the state government by notification official gazette or direct. ये जो भी सेक्शन में बताया हुआ है, ये एग्रीकल्चर पर्पस पे जो लीज दी जाती है उस पर अप्लाई नहीं होगा जब तक state government by official gazette ये डिक्लेयर ना कर दे। तो ये सेक्शन 37 हमको समझ आया। इलस्ट्रेशन है, इसमें दो दे रखी है इलस्ट्रेशन। जो फर्स्ट इलस्ट्रेशन है इसमें हमने पहले भी सेम ही इलस्ट्रेशन डिस्कस करी है, बस इसमें वैल्यूज़ का डिफरेंस है। यही है इसमें कि ए बी सी और डी को अपना हाउस बेच देता है। ई ने वहाँ पर उस घर को लीज पर ले रखा होता है एंड वो ए को 30 रुपये देता है एंड साथ में एक शीप भी देता है, एक फैट शीप भी देता है ए को। तो बी सी और डी उस हाउस को परचेज कर लेते हैं। बी जो है हाफ परचेज मनी देता है, मतलब 50% परचेज मनी देता है। सी और डी 1 क्वार्टर देते हैं, 25-25% देते हैं। तो यहाँ पर बी को उस रेंट का, उस 30 रुपीज़ का हाफ शेयर मिलेगा 15 रुपीज़ एंड सी और डी को 7.5 एंड 7.5 रुपीज़ मिल जाएंगे। तो वो भेड़ की या फिर फैट शीप की जो डिलीवरी है वो तीनों डिसाइड करके ई को बताएंगे, उसी अकॉर्डिंग ई उसकी डिलीवरी करेगा। बी इलस्ट्रेशन यहाँ पर क्या कह रहा है, इसी केस में जो पीछे डिस्कस कर रहा है, इसी केस में क्या है, इस विलेज में 10 दिन सभी के सभी लेबर का काम करते हैं। एक साल में 10 दिन के लिए सभी लेबर का काम करते हैं एक डाइक बनाने के लिए। डाइक मतलब कि एक वॉल, किस लिए? डाइक टू प्रिवेंट इनोडेशन। गांव को बाढ़ से बचाने के लिए एक दीवार बनाई जाती है। तो सभी वहाँ पर गांव पे जो घर हैं वहाँ पे जो लोग हैं वो 10 दिन तक उसमें एज ए लेबर काम करते हैं उसको डाइक को बनाने के लिए।
तो ई ने उस घर को लीज पर ले रखा है, ई ने इस चीज़ का एग्रीमेंट भी कर रखा है, is agreed as a term of lease to perform this work. इस, इस लेबर को परफॉर्म करने के लिए ई ने ऐसे एग्रीमेंट कर रखा है पहले ही। अब बी, सी और डी ओनर आ गए यहाँ पर, ई जो है यहाँ पर 10 दिन परफॉर्म करेगा वो लेबर वर्क, पर यहाँ पर ई 10 दिन से ज़्यादा वर्क नहीं करेगा। जो डायरेक्शन बी, सी और डी जॉइंटली देंगे ई को, वो डायरेक्शन तो वो मान लेगा कि 10 दिन तो वर्क कर लेगा। ऐसे नहीं है कि यहाँ पर बी आकर कहे कि 10 दिन अलग वर्क करना है, सी आकर कहे 10 दिन अलग वर्क करना है, डी आकर कहे अलग वर्क करना है, यूँ करके तो 30 दिन हो जाएंगे। ये जो सेवरेंस है, ये डिवीज़न है ऑनरशिप की, ये इंक्रीज कर रही है ऑब्लिगेशन का बर्डन, उस ड्यूटी का बर्डन इंक्रीज कर रही है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, वो 10 दिन ही ई वर्क करेगा एंड उससे ज़्यादा नहीं करेगा यहाँ पर। तो ये जो प्रेजेंट सेक्शन है ये रिलेट करता है Apportionment बाय स्टेट से। ये कहता है कि अगर टीनेंट है उसको पता है कि प्रॉपर्टी, अ, शेयर्स में बढ़ चुकी है, सेवरल को शेयर्स आ चुकी हैं, तो वहाँ पर जो टीनेंट है वो उन सभी को इक्वल शेयर्स में रेंट नहीं देगा, सबको इक्वल अमाउंट में रेंट नहीं देगा, but must pay rent to each of them in a proportion to their contribution. जितना जिसका कॉन्ट्रीब्यूशन है उस अकॉर्डिंग जो टीनेंट है वो वहाँ पर पेमेंट कर देगा। तो ये हमारे section 36 and 37 of Transfer of Property यहाँ पर कंप्लीट है, जो Apportionment से डील करे थे। होप्स आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए law by Vansh Batra YouTube channel को, और भी लॉ टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए। Transfer of Property Act से रिलेटेड वीडियोस आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। You can find more videos there. So that was it for today. Have a nice day.